Everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class8 History की बुक का चैप्टर 10 The Changing World of visual arts का part 2। Part 1 में हम लोगों ने काफ़ी कुछ देखा था कि किस तरीके से यूरोप, यूरोप से काफ़ी सारे पेंटर्स आए थे, उन्होंने पेंटिंग करी थी, हमारे देश में ऑयल पेंटिंग को इंट्रोड्यूस किया था, पोर्ट्रेट्स क्या होती हैं और किस तरीके से हमारे देश के राजा वगैरह भी अपने पोर्ट्रेट्स बनवाया करते थे खुद को इम्पोर्टेंट दिखाने के लिए, और कैसे बैटल सीन्स को बनाया गया हिस्ट्री वगैरह में। अब आगे हम लोग यहाँ से देखते हैं what happened to the court artist. तो कोर्ट आर्टिस्ट कौन होते थे? ऐसे आर्टिस्ट, ऐसे चित्रकार जो कि राजाओं के दरबार में हुआ करते थे, उनके साथ क्या हुआ? तो आर्टिस्ट जो पहले मिनिएचर पेंटिंग्स बनाया करते थे, मिनिएचर पेंटिंग्स होती हैं, देखिए लाइफ जितनी भी आपकी हाइट है उसकी अगर 1/6 बना दें तो वो मिनिएचर मतलब छोटी-छोटी सी पेंटिंग्स बनाई जाती थी। उन पेंटर्स का क्या हुआ हमारे देश के जो कि मिनिएचर पेंटिंग्स बनाया करते थे। पहले हमारे देश में मिनिएचर पेंटिंग्स बनाई जाती थी, फिर ऑयल पेंटिंग, पोर्ट्रेट्स वगैरह बनाई जाने लगी। तो जो मिनिएचर पेंटिंग बनाते थे उनके साथ क्या हुआ? तो काफ़ी सारे, अ, हमने ट्रेंड्स देखे अलग-अलग कोर्ट्स में। मैसूर जो हो, अलग-अलग कोर्ट यानी कि राजा के दरबार में, तो जो मैसूर था का टीपू सुल्तान था, not only for the British on the battlefield but also resisted the cultural tradition associated with them. तो उन, अ, टीपू सुल्तान ने सिर्फ और सिर्फ लड़ाई ही नहीं की, बल्कि जो कल्चरल ट्रेडिशन एसोसिएटेड थे ना, अ, अंग्रेज़ों से, मतलब अंग्रेज़ जो चीज़ें नई नई सी लेके आए थे, जो चीज़ें हमारे देश के कल्चर को थ्रेटन कर रही थी, नुकसान पहुंचा रही थी, उनका, अ, टीपू सुल्तान ने उनको एक्सेप्ट नहीं किया। उसने जो लोकल ट्रेडिशंस थे उनको जारी रखा और वॉल्स पे जो पेंटिंग्स वगैरह बनाई जाती हैं वो भी देखिए हमारे देश में काफ़ी ज़्यादा ट्रेडिशन था दीवारों पर पेंटिंग बनाने का, और है ना, तो का-, उस ट्रेडिशन को भी इसने काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ाया श्री रंग, अ, श्रीरंगपट्टनम में। तो टीपू सुल्तान कहाँ, टीपू सुल्तान के जो पूरा राज्य था उसकी कैपिटल थी श्रीरंगपट्टनम, और श्रीरंगपट्टनम के जो मतलब चीज़ें थी उनकी दीवारें जो है वो मुरल पेंटिंग से कवर थी, जो कि लोकल आर्टिस्ट बनाते थे। मुरल पेंटिंग जो है वो एक वॉल पेंटिंग होती है, दीवार पर जो पेंटिंग बनाई जाती है उसको मुरल पेंटिंग कहते हैं। तो ये देखिए ये मुरल पेंटिंग है, इसमें क्या है, काफ़ी Tipu Sultan at the Dariya Daulat palace Srirangapatnam में हैदर अली की जो विक्ट्री है, मतलब एक विक्ट्री के बाद बैटल ऑफ पोलीलूर में ये लोग जीते थे, टीपू सुल्तान, आ, सॉरी टीपू सुल्तान के फादर जीते थे इंग्लिश आर्मी से, तो पूरा उसी का सीन है। तो देखिए कि detail from a mural paintings commission by Tipu Sultan at the Dariya Daulat palace at Srirangapatnam commemorating Hyder Ali's victory over the English army at the battle of Pollilur of eighteen, uh, seventeen eighty. तो 1780 में जो हैदर अली के फादर थे, टीपू सुल्तान के फादर थे हैदर अली, वो अंग्रेजों से जी-, जीत गए थे, तो उसी की पेंटिंग पूरी की पूरी वॉल पे बनवाई थी। तो इसमें यही बताया गया है।
अब देखिए आगे यहाँ पे आता है in the court of Murshidabad. तो मुर्शिदाबाद भी एक हमारे देश की जगह है। मुर्शिदाबाद में हम लोगों को थोड़ा सा एक अलग ट्रेंड देखने को मिलता है। Here after defeating Sirajuddaula the British had successfully install their puppet nawabs on the throne, first Mir Jafar and then Mir Qasim. तो भाई मुर्शिदाबाद में जब अंग्रेज़ों ने हरा दिया था हमारे देश के राजा को, तो किसको हराया था उन्होंने? सिराजुद्दौला को हराया था, तो मीर जाफ़र को और फिर मीर कासिम को वहाँ का एक तरह से नवाब बना दिया था। The court at Murshidabad encourage local miniature. तो जो मुर्शिदाबाद का जो कोर्ट था, दरबार था, वो मिनिएचर जो पेंटर्स थे उनको काफ़ी ज़्यादा एनकरेज करता था और काफ़ी मिनिएचर पेंटिंग्स वहाँ पे बनाई जाती थी। मुर्शिदाबाद फिर उन्होंने इसी को एनकरेज किया ताकि जो यूरोपियंस का स्टाइल है उसको भी इसमें शामिल कर लिया जाए, मतलब मिनिएचर पेंटिंग में ही यूरोपियन के स्टाइल को भी जगह दे दी गई। फिगर अलेवन, देखिए अलेवेंथ फिगर है ये वाली, ये देखिए ये मिनिएचर पेंटिंग और जो उनकी पेंटिंग थी अंग्रेज़ों की, जो पूरी की पूरी लाइफस्टाइल पेंटिंग होती थी, दोनों का मिक्सचर था इसमें बनाया गया है। तो इसमें ये बताते हैं, ये पिक्चर है, This is a picture of an Eid procession painted by a court painter in the late 18th century. तो ईद के टाइम पर क्या हो रहा है इसमें वो पूरा दिखाया गया है। तो इसमें हमें बोलते हैं कि notice how local miniature artist, local जो मिनिएचर आर्टिस्ट थे मुर्शिदाबाद के, उन्होंने यूरोपियंस के एलिमेंट को लिए रियलिज्म के, रियलिज्म मतलब जो सामने आपको दिख रहा है वही आप बिल्कुल पेंट कर दो। और दे यूज़ पर्सपेक्टिव। पर्सपेक्टिव का मतलब देखिए क्या होता है, the way that object appear smaller when they are further away. And देखिए क्या होता है पर्सपेक्टिव की, पेंटिंग में पर्सपेक्टिव का क्या मतलब होता है, तो जब आप किसी भी चीज़ को दूर से देखते हैं तो वो छोटी दिखाई देती है और पैरेलल लाइंस में उसका डिज़ाइन बनाया जाता है। यहाँ पर देखिए दूर से देखा है तो छोटी दिखाई दे रही है और यहाँ पर ज़रा देखिए लाइंस, ये देखिए लोग बिल्कुल पैरेलल लाइंस में हैं, है ना। तो इस तरीके से मिनिएचर को जो रियलिज्म था अंग्रेज़ों का, रियल लाइफ पेंटिंग्स थी, उसके साथ यहाँ पर जोड़ दिया गया है। और यही है कि लाइट शेडो बिल्कुल इस तरीके से बनाया गया है जैसे कि रियल लगे, और मिनिएचर को भी इसमें ऐड कर दिया गया है। With the establishment of British power many of the local courts lost their influence and wealth. जब अंग्रेज जो है हमारे देश में आ गए थे, जो लोकल राजा वगैरह थे वो उनके पास पावर नहीं रही, ना ही पैसा रहा, अब वो पेंटर्स को सपोर्ट नहीं कर सकते थे। तो भाई पेंटर्स कहाँ जाएँ, आर्टिस्ट अपनी ज़िंदगी कैसे जिएँ। तो काफ़ी सारे जो आर्टिस्ट थे भाई, अब पहले राजाओं से राजाओं के दरबार में काम किया करते थे, अब वो ब्रिटिशर्स के पास गए। सेम टाइम पर जो ब्रिटिश ऑफिशियल थे who found the world in the colonies different from the back home wanted images through which they could understand India. तो भाई क्योंकि अब अंग्रेज़ हमारे देश में आए थे, उनका देश हमारे देश से अलग था, तो वो हमारे देश पे राज करने के लिए इसको समझना भी तो चाहते थे। तो और अपनी जो इंडिया में रही हुई उनकी ज़िंदगी है वापस तो फिर वो जाते ही थे। मतलब क्या होता था ना, ऐसा होता था कि ऑफिशियल्स काम करने आते थे कई सारे लोग, जैसे ब्रिटेन के, ब्रिटेन के कुछ लोग थे जो जैसे यहाँ रह रहे हैं, बट धीरे धीरे क्या होता था, कंपनी टाइप की जैसे चल रही है, मान लो ब्रिटेन से किसी का पोस्टिंग इंडिया में हुआ, फिर वो यहाँ पर काम कर रहा है, खूब पैसे कमा रहा है, लूट रहा है एक तरह से देश को, है ना, यही चल रहा था। तो वो जब ब्रिटेन वापस जाते थे तो कुछ मेमोरीज भी उनको चाहिए होती थी अपनी लाइफ को याद रखने के लिए इंडिया में। तो and depict India to the westward, तो अपने जो रिश्तेदार और दोस्त हैं उनको भी दिखाया कि कैसा है इंडिया। तो उन्होंने लोकल पेंटर्स को आ, मतलब हायर किया और इमेजेस प्लांट्स की बनवाई, एनिमल्स की बनवाई, हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स, मॉन्यूमेंट्स, फेस्टिवल्स की और ट्रेड क्राफ्ट्स, मतलब हमारे देश की काफ़ी सारी पेंटिंग्स उन लोगों ने बनाई ताकि वहाँ अपनी फैमिलीज़ को, दोस्तों को दिखा सकें। Pictures eagerly collected by East India Company officials came to be known as company paintings. तो जो ईस्ट इंडिया कंपनी के अंग्रेज़ बेसिकली जो थे वो इंडिया से जो पेंटर्स से पिक्चर्स बनवाते थे तो वो कंपनी पेंटिंग्स या फिर अंग्रेज़ों की पेंटिंग्स या कंपनी पेंटिंग्स के नाम से मशहूर होने लगी। सारे के सारे आर्टिस्ट जो हैं वो कोर्ट पेंटर्स नहीं होते थे, ना ही सब लोग नवाब के लिए पेंट करते थे। अब देखते हैं कि कोर्ट के बाहर क्या होता था। मतलब पेंटर्स होते थे वो कोर्ट में पेंटिंग किया करते थे, बट सारे के सारे तो नहीं होते थे ना। ये एट्थ पोजीशन का है। अब ये देखिए, paired couples representing different region sects of Tanjore region. तो थांजौर के रीजन में किस तरीके से अलग अलग फेस्टिवल्स क्या या फिर नॉर्मल लोगों की लाइफ को पेंट किया जाता था। तो in company painting such as this one people are painted against empty spaces. तो कंपनी पेंटिंग्स जो होती थी उसमें खाली खाली जगह के खाली खाली जगह छोड़ देते और फिर अलग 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 तरीके के लोग बनाए जाते थे। We get no idea of the social surrounding within which they lived and worked. तो उनका बैकग्राउंड बिल्कुल ब्लैंक होता था कंपनी पेंटिंग्स का, हमें ये नहीं पता लगता था कि किस तरीके के बैकग्राउंड में या फिर सोशल सराउंडिंग में ये लोग रहते हैं। Paintings try to identify some of the visible features through which people and communities could be recognised with ease by people from foreign land. तो इस तरीके से बनाया जाता था कि इंडिया के लोग किस तरीके के कपड़े पहनते हैं, कैसे काम करते हैं, बस ये दिख जाए। और अलग अलग इंडियन प्लांट्स भी इसमें दिखाए गए हैं, बर्ड्स भी दिखाई गई हैं, एनिमल्स, ताकि कंपनी पेंटिंग्स वो ये थे ना कि ह्यूमंस ऐसे दिखते हैं वहाँ के, वहाँ पे ऐसे प्लांट होते हैं और अलग अलग रीजन के लोग इस तरीके के कपड़े पहनते हैं, ये सब वो लोग लेकर के जाना चाहते थे अपने साथ। स्क्रॉल पेंटिंग तो देखिए वही है नॉर्मल जो कैलेंडर नहीं होता आज के ज़माने में उसको रोल कर देते हैं आप लोग, वो स्क्रॉल पेंटिंग हुआ करती थी। न्यू पॉपुलर इंडियन आर्ट, तो नई कौन सी आर्ट पॉपुलर हुई नाइनटीन सेंचुरी के टाइम पर एक a new word of popular art develop, काफ़ी एक नया सा पॉपुलर आर्ट सा डेवलप हुआ था नाइनटीन सेंचुरी में बंगाल में। In Bengal around the pilgrimage center of the temples of Kalighat, local village scroll painters, Patuas and potters, Kumars in eastern India and Kumhars in northern India began developing a new style of art. तो इसमें क्या हुआ, बंगाल के पास एक पटुआ लोग होते थे और एक पॉटर्स कुम्हार होते थे। तो एक अलग स्क्रॉल पेंटिंग, मतलब जिसको मोड़ा जा सके, इस तरीके की पेंटिंग्स उन्होंने डेवलप करनी शुरू कर दी थी। वो गांव कलकत्ता के आसपास और अलग अलग गांव जाते थे अर्ली नाइनटीन सेंचुरी के टाइम पर और अपनी आर्ट मतलब बेचने की कोशिश दिखाते थे। ये टाइम था जब सिटी फैल रही थी, कॉमर्शियल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर बन रहे थे, मतलब सिटी में काफ़ी ज़्यादा होता है ना कि कामकाज, सरकारी काम भी होने लगा और व्यापार भी बढ़ रहे हैं लोगों के। कंपनी ऑफिशियल जो है वो आते थे, नई बिल्डिंग्स रोड वगैरह बन रही थी उस टाइम पर, मार्केट्स बन रहे थे। सिटी ऐसी लगती थी जहाँ पर लोगों के लिए काफ़ी अपॉर्चुनिटी हो ताकि वो अपना पैसा वगैरह वहाँ कमा सके। जो विलेज के आर्टिस्ट थे वो भी आते थे और सिटीज़ में बसने की कोशिश करते थे, बस जाते थे ताकि उन्हें नए पैटर्न्स मिले। पैटर्न्स का मतलब होता है ऐसे लोग जो उनकी पेंट बनाई हुई पेंटिंग्स या उनकी आर्ट फॉर्म को ख़रीदें। तो नाइनटीन सेंचुरी से पहले जो village Patuas and Kumhars had worked on mythological themes, तो जो विलेज पटुआस थे जो और कुम्हार थे वो माइथोलॉजिकल भगवान से रिलेटेड चीज़ें वो बनाया करते थे, गॉड और गॉडेसेस की। जब वो काली घाट मतलब कलकत्ता के पास एक जगह है काली घाट आए तो उन्होंने रिलीजियस इमेजेस बनाना और कंटिन्यू मतलब रखा अपना। ट्रेडिशनली फिगर्स जो होती थी ना in scroll painting looked flat not rounded, तो मतलब बिल्कुल फ्लैट चपटी सी वो फिगर्स लगती थी, राउंडेड नहीं लगती थी। Now Kalighat painters began to use shading to give them a rounded form. तो अब कालीघाट के जो पेंटर्स थे उन्होंने क्या किया, शेडिंग करनी शुरू करी ताकि वो राउंडेड फॉर्म उनकी लगे। इमेजेस थ्री डायमेंशनल अब लगने लगी थी शेडिंग करने की वजह से, फिर भी ये इमेजेस रियलिस्टिक नहीं लगती थी, लाइफ लाइक नहीं लगती थी। In fact what is specially what is especially to be noted in these early Kalighat paintings is the use of bold, deliberately non-realistic style where the figures emerge large and powerful with a minimum of lines, details and colors. तो इस तरीके की मतलब काफ़ी बड़ी बड़ी सी इमेजेस बनाई जाती थी और मतलब रियलिस्टिक नहीं लगती थी, काफ़ी कम लाइंस का और डिटेल्स, मतलब बहुत ज़्यादा डिटेलिंग भी नहीं होती थी और काफ़ी कम लाइंस होती थी। तो battle between Hanuman and Jamwant Kalighat painting जो कलकत्ता में वाटर कलर पर बनाई गई है, देखिए कालीघाट पेंटिंग का एक एग्जाम्पल है इस तरीके से। तो इसमें हमें बोला गया है notice how the artist have modernise traditional images, Hanuman is wearing footwear which become popular in the nineteen century. तो हनुमान ने देखिए चप्पल पहन रखी है क्योंकि नाइनटीन सेंचुरी में वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गई थी, तो वही मॉडर्नाइज करने की कोशिश की गई है पुराने समय की चीज़ों को। अब देखिए इसमें आगे आता है कि एटीन फोर्टीज़ के टाइम पर एक नया ट्रेंड जो है कालीघाट पेंटिंग, कालीघाट के जो आर्टिस्ट थे वो डेवलप हुआ। ऐसी मतलब society, living in a society where values, जो ऐसी सोसाइटी में रह रहे थे जहाँ पे जो लोगों की वैल्यूज़ थी और उनका सोचने का, पसंद करने का तरीका, उनके सोशल नॉर्म, कस्टम्स जो हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा बदलाव आ रहा था क्योंकि अंग्रेज़ हमारे देश में आ गए थे तो हर चीज़ काफ़ी ज़्यादा बदल रही थी। अब कालीघाट पेंटर्स जो थे उन्होंने भी अपने आसपास की जो चीज़ें थी उसको रिस्पॉन्ड किया और ऐसी पेंटिंग्स बनानी शुरू करी जो कि पॉलिटिकल और सोशल थीम्स पे थी। पहले तो वो रिलीजियस पेंटिंग बनाया करते थे, बट समय काफ़ी बदला तो उन्होंने पॉलिटिक्स से रिलेटेड और जो सोसाइटी में चल रहा है उससे रिलेटेड पेंटिंग्स भी बनानी शुरू कर दी। काफ़ी सारे जो ये आर्टिस्ट थे कालीघाट पेंटिंग्स बनाते थे, इन्होंने सोशल लाइफ जो कि ब्रिटिश रूल के, कि भाई ब्रिटिश रूल हमारे देश में शुरू हुआ हो गया है तो हमारे देश में लोगों की लाइफ कैसी है उसके बारे में उन्होंने पेंटिंग्स बनानी शुरू करी। अपन ये जो आर्टिस्ट थे ना वो मोक करते थे मोक करते थे मतलब एक तरह से मजाक उड़ाते थे कि किस तरीके से अजीब अजीब से हमारे आसपास बदलाव आ रहे हैं और रिडिक्यूल करते थे, मतलब होता है ना वही मजाक उड़ाते थे कि the new taste of those who spoke in English and adopted western habits, dress like sahib, smoked cigarettes और सेट इन चेयर। मतलब उन लोगों की मजाक उड़ाते थे जो इंडियंस थे मगर बिल्कुल अंग्रेज़ों की तरह रहते थे, चेयर्स पे बैठते थे, साहब की तरह ड्रेस पहनते थे, सिगरेट पीते थे और वेस्टर्न बाबू का मतलब मजाक सा बनाया करते थे ये पेंटर्स। और करप्ट जो प्रीस्ट थे, जो पुजारी थे, जो करप्ट थे, काफ़ी पैसे ही खाने की कोशिश करते थे और वुमेन को वार्न करते थे कि भाई आप लोगों को घर के बाहर ज़्यादा नहीं निकलना चाहिए। They often express the anger for common people against the rich and fear many people that had about dramatic changes of social norms. तो किस तरीके से अंग्रे-, जो अमीर लोग हैं वो मतलब गरीब लोग अमीरों के ख़िलाफ़ मतलब गुस्सा होता है गरीब लोगों में, किस तरीके से लोग सोशल चेंजेस को पसंद नहीं कर रहे हैं और किस तरीके से समाज में बदलाव आ रहे हैं, ये सारी की सारी चीज़ें जो कालीघाट पेंटर्स हैं वो दिखाने की कोशिश किया करते थे। काफ़ी कालीघाट पेंटर्स जो थे, pictures were printed in large number and sold in the market. काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थी, काफ़ी इनकी पिक्चर्स वगैरह बिकती थी। इनिशियली इमेजेस जो हैं वो वुडन ब्लॉक्स पे इनकार्व की जाती थी। The carved block was inked press against the paper and then the wood cut prints that were produced were coloured by hand. तो क्या होता था कि मतलब ठप्पे टाइप के बना लिए जाते थे, फिर उसको उस शेप के ठप्पे बना लिए और फिर उसको बार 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 छाप दिया जाता था और उसमें फिर कलर भर दिए जाते थे। इस तरीके से काफ़ी सारी कॉपीज़ एक बार में ही बना ली जाती थी। By the late 19th century, mechanical printing press were set up in different part of India. तो देखिए कालीघाट पेंटिंग में तो ऐसे किया जाता था कि ठप्पे बना लिए, जैसे कि वो है लकड़ी है, लकड़ी में वो डिज़ाइन बना लिया जो छापना है, फिर उसमें कलर भरा और उसको कपड़े पे छाप दिया, पेपर पे छाप दिया, जहाँ पर भी छापना है। इस तरीके से कालीघाट पेंटिंग बनाई जाती थी और काफ़ी कॉपीज़ इस तरह से इनकी ईजिली बन जाती थी। फिर तो देखिए प्रिंटिंग प्रेसेस आ गई अलग अलग हिस्सों में और काफ़ी ज़्यादा ये और ज़्यादा पेंटिंग्स करी जाने लगी। ये पेंटिंग्स जो है काफ़ी सस्ती हुआ करती थी और गरीब लोग भी इनको आसानी से खरीद पाते थे। Popular print were not painted only by the poor village Kalighat Patuas. Often middle class Indian artist set up printing presses and produce prints for a wide market. तो सिर्फ पटुआज वगैरह ही नहीं बनाते थे, जो थोड़े पैसे वाले इंडियंस थे उन्होंने अपनी प्रिंटिंग प्रेस लगा ली और काफ़ी ज़्यादा फिर प्रिंटिंग होने लगी थी। They were trained in British art schools in new methods of life study, oil painting, print और प्रिंट मेकिंग। तो जो लोग ये प्रिंटिंग प्रेस लगाते लगाते थे जनरली वो ब्रिटिश आर्ट स्कूल में ही पढ़े लिखे होते थे और फिर वो ऑयल पेंटिंग्स वगैरह की प्रिंटिंग छापा छापा करते थे और लाइफ स्टडी की किस तरीके से पूरा का पूरा एक पर्सन है वो पूरा दिखाया करते थे। मोस्ट सक्सेसफुल जो थी वो नाइनटी लेट नाइनटीन सेंचुरी में जो काफ़ी सक्सेसफुल प्रेस रही थी वो लेट नाइनटीन सेंचुरी में लगाई गई थी कलकत्ता में। और Calcutta was the Calcutta art studio. तो कलकत्ता आर्ट स्टूडियो काफ़ी ज़्यादा फेमस रहा था। इसने बिल्कुल लाइफ लाइक इमेजेस बनाई थी of eminent Bengali personalities as well as mythological pictures. Mythological मतलब जो भगवान से रिलेटेड होता है, और बाकी ये जो ये आर्ट कलकत्ता आर्ट स्टूडियो था, इसने काफ़ी सारे पॉलिटिकल लीडर्स वगैरह की भी पिक्चर्स बनाई। ये और माइथोलॉजिकल पिक्चर्स जो थी वो काफ़ी रियलिस्टिक, काफ़ी असली लगती थी। ये फिगर्स जो हैं were located in picturesque landscape settings with mountains. मतलब ये जो पेंटिंग्स बनाते थे ना, पेंटिंग्स क्या अब तो प्रिंट था, प्रिंट हुआ करता था, इसमें काफ़ी सुंदर सुंदर से से दृश्य होते थे, जैसे कि माउंटेन्स हो गया, लेक्स, रिवर्स, फॉरेस्ट वगैरह। हम लोग जो कैलेंडर्स में देखते हैं हिंदू डेटीज़, शॉप्स बनाई जाती थी, रोड साइड स्टॉल्स और काफ़ी सारी चीज़ें जो हम रियल लाइफ में अपनी देखते हैं वो इन पेंटिंग्स में, इन पोस्टर्स में अब तो आप कह सकते हैं वो दिखाई देती थी और नाइनटीन सेंचुरी में आई थी। देखिए यहाँ पे काफ़ी सारी पेंटिंग्स हैं। ये देखिए बाबू ऑन अ चेयर, एक ऐसा पर्सन जो इंडियन है बट वो अंग्रेज़ों की तरह रहता है। तो देखिए कैसी फ़नी सी ये पिक्चर बनाई गई है, एक तरीके से ना मजाक सा ही उड़ाया जाता था। Artist fear the taboos will babus जो हैं वो वेस्टर्न कल्चर को पूरी तरीके से कॉपी कर लेंगे और मतलब वो फ़नी से दिखाए जाते थे, रिडिकुलसली वो कैसे पैर मोड़ करके इंसान बैठा हुआ है चेयर पर। अब माइथोलॉजिकल सीन है the legend of Nal and Daya Damayanti. देखिए legend of Nal and Damayanti, तो इन्होंने माइथोलॉजिकल पेंटिंग वगैरह बनाई हुई है और कलकत्ता आर्ट स्टूडियो ने काफ़ी ज़्यादा मतलब देखिए रियलिस्टिक लग रही है, पीछे बैकग्राउंड भी है, है ना। अब यहाँ पर देखिए Kali produced by Calcutta art studio, Calcutta art studio ने काली की पेंटिंग बनाई हुई है। और this is an advertisement of an Indian brand of cigarette that was banned by the British in 1905। तो एक इंडियन ब्रांड है सिगरेट का जिसको अंग्रेज़ों ने बैन कर दिया है। आप देख सकते हैं कि हेड जो है, you can see the heads of British soldiers against the demons killed by goddess religious goddess. तो मतलब देखिए uh, ये किस तरीके से ब्रिटिश मैन के हेड इन्होंने लटका रखे हैं गॉडेस ने। और ये religious paintings were thus used to express nationalist ideas and inspire people against British rule. तो रिलीजियस पेंटिंग्स का भी कि भी काली जो है वो अंग्रेज़ों को मार रही हैं, काली माता, ये सब, इन सब पेंटिंग्स का भी इस्तेमाल किया जाने लगा। आ, वो होता है ना कि नेशनलिस्टिक फीलिंग्स जगाने के लिए। अब these types of popular picture were printed and circulated in other parts of India too. तो ये तो हमने कालीघाट तो कलकत्ता वाले रीजन की बात करी। अब काफ़ी और भी पार्ट्स में पेंटिंग्स बनाई गई और फैलाई गई, लोगों ने खरीदी। स्प्रेड ऑफ नेशनलिज्म, नेशनलिज्म का स्प्रेड हुआ तो पॉपुलर प्रिंट्स जो है अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में वो नेशनलिस्ट मैसेज भी दो लोगों को देने लगा। काफ़ी सारे भारत माता की पिक्चर्स बनाई गई जो कि झंडा लिए हुए खड़ी हैं और सेक्रीफाइस कर रहे हैं हीरोज़ और गॉडेस जो हैं। ये देखिए भारत माता पॉपुलर प्रिंट, ये भारत माता हैं और ये देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल, राजेंद्र प्रसाद और काफ़ी सारे लीडर्स जो हैं वो बनाए गए। नीचे ये गांधी जी खड़े हुए हैं और काफ़ी लीडर्स, मतलब पूरी इमेज बनाई गई है। एक पॉपुलर प्रिंट है कि हमारे लीडर्स किस तरीके से हमारे देश के लिए काम कर रहे हैं।
तो ये आगे का जो चैप्टर है फोटोग्राफिंग, और ये जो है ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.